हेलो फेंट्स आज मैं दिल्ली डिविजन के अंतरगत कंड़क करवाए गये जुनियर इंजिनियर के पेपर्स के सॉलूसन देखेंगे इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहे एब हम वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एब हम चैनल को सब्सक्राइब करना न भ करवाए गये थे और यह पेपर 25 परसेंट परमोसन कोटा के अंतरगत थे पर बात करें एकजाम डेट का तो अभी हाली में 24 अगस्त 2024 कोई पेपर कंड़क करवाया गया था जिसमें अगर बात करें तो नमबर अप क्यूचन जो पूछे गए थे वो टोटल 55 पूछे गए थे जिसके लिए अगर बात करें तो केंडियो को केवल और केवल 50 परसन का जवाब देना था ध्यान रखे इस पेपर में जो परसन पूछे गए थे इसके अलाव अगर बात करें तो इस पेपर में किसी प्रकार का नेगेटीव मार्किंग का प्रभान नहीं किये गए थे साथी सथ इस पेपर को अटेम्ट करने के लिए केंडियोट को पूरे 90 मिनट यानि 1.30 मिनट का समय दिया गया था वन आवर 30 मिनट का आगे चलिए देखते हैं कि इस पेपर के अंतरगत कौन कौन से प्रस्न पूछे गए थे पहले प्रस्न के यहाँ पर बात करें पूछे के हैं the value of x square minus 5 at x equal to minus 1 is dash यहाँ पर कोई function है if x और यह equation अगर बात करें तो x square minus 5 दिया गया है अब यहाँ पर बोलाए कि गर value को हम x बराबर minus 1 अगर put करते हैं तो x का value गर minus 1 हम x के जाओ put करेंगे यहाँ पर simply minus 1 का whole square और minus 5 हो जाएगा यहाँ पर जब आप इसको आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ेंगे तो 1 minus 1 का square 1 ही होता है minus 5 होगा जो value निकल कर आएगा वह minus 4 निकल number c इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश परसन पूछे गया है How old will I be after 10 years if my age before 10 years was x years यानि अगर कोई person है जिसका यहाँ पर उम्र बताया गया है कि 10 साल बाद क्या होना चाहिए अगर 10 साल पहले उसका उम्र x years है यहाँ पर before 10 years x years उसका दिया गया है current में अगर बात करें हम तो उस person का अगर जो age निकल कर आएगा हुआ simply 10 years पहले x था तो यहाँ पर current में x plus 10 years हो जाएगा simply अगर next 10 years में अगर बात करें जो आने वाले 10 years में उस case में simply x plus 10 तो current में ही और simply इसमें 10 और add कर देंगे तो 10 सल बाद क्या उम्र होगा वो यहाँ पर निकल जाएगा तो यहाँ पर option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश जो प्रसन पूछे गए हैं इसमें जो cost price निकल कर आएगा वह simply selling price minus profit कर लेंगा यानि 100 minus 20 करेंगे तो आपका 80 रुपीज यहाँ पर आपका cost price होगा अब यहाँ पर जो पूछा गया है गयन परसेंटेज पूछा गया है और 4 से यहाँ पर 25 टाइमस में से यहाँ 100 कर जाएगा यानि जो प्रसन यहाँ पर इंसर निकल कर आएगा वह 25 परसेंट गयन परसेंटेज निकल कर आएगा यहाँ पर बात करें option number का तो option number यहाँ पर a इसका सही उत्तर हो जाएगा निश प्रसन यहाँ बात करें तो what is the product of x plus a and x plus b कोई यहाँ पर x plus a दिया गया है और x plus b दिया गया है तिहाँ पर one by one product करेंगे यहाँ पर गुना करेंगे तो simply हम पहले x को लेंगे तो x square यहाँ पर हो जाएगा फिर यहाँ पर निकल कर आएगा x b फिर यहाँ पर a x फिर यहाँ पर a b निकल कर आजाएगा simply x square same to same रह जाएगा और यहाँ पर दोनों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर x common आजाएगा तो यहाँ पर simple x common लेंगे तो आपका यहाँ पर a plus b यहाँ पर हो जाएगा प्लस यहाँ पर a b already है तो यह यहाँ पर दोनों का product निकल कर आएगा जो कि इगर बात के रिए option number का इस परकार का option number d में दिया गया है तो यहाँ पर option number d इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश जो प्रसन पूछे गया है इस 200 students affiliate the form for interest test and the 180 appear in the test out of which only 70% have passed the test than the number of students who failed the test यहाँ पर बोला गया है कि 200 candidates ने यहाँ पर form fill किया था fill form जिसमें से केबल और केबल 180 candidates ध्यान रखे 180 candidates ने यहाँ पर exam को appear हुए थे तो यहाँ पर और उसमें से भी जो पास करने वाले जो candidate के percentage है वो 70% तो यहाँ पर simply 180 का 70% यहाँ पर निकालेंगे तो वन जीरो से वन जीरो यहाँ पर कट जाएगा वन जीरो से यहाँ पर जब 18 को multiply करेंगे 7 से तो आपका जो निकल कर आएगा 126 निकल कर आएगा यहाँ एक सो असी में से 126 candidate ने एक्जाम को पास किया है अब यहाँ पर पुछा गया जो candidate फिल किये हैं तो टोटल आप यहाँ पर देख चुके हैं कि जो candidate ने एक्जाम पर एक्जाम को फिल किये हैं तेहां पर जो सही उत्तर होगा वह option नंबर यहाँ पर B में दिया गया है 54 तेहां पर B इसका सही उत्तर हो जाएगा निश्प्रस्ट यहाँ पर है if the width of rectangle is 10 cm less than its length and its perimeter is 15 cm than the width of the rectangle को यहाँ पर rectangle यानि आयत यहाँ पर दिया गया है जिसका perimeter यहाँ पर जो है वो 50 cm दिया गया है परिमाद और यहाँ पर बुला गया है कि जो width है rectangle का वो 10 cm यहाँ पर छोटा है length के मुकाबले यहाँ पर बात करें कि अगर कोई इसका length को अगर x consider करते हैं तो जो यहाँ पर इसके width जो होगा 14 होगा वो simply x-10 हो जाएगा चुकि आप जानते हैं कि किसी भी rectangle यानि आयत का perimeter यानि परिमाप निकालना होता है तो simply perimeter जो होता है perimeter इक्वल टू इन्टू length plus breadth यहाँ पर 24 होता है width होता है तो यहाँ पर simply जो होगा perimeter यहाँ पर 50 दिया गया है 2 यहाँ पर already put हो जाएगा और यहाँ पर बात करें तो length यहाँ पर x cm दिया गया है width दिया गया है वो और x-10 यहाँ पर होगा जब आप यहाँ पर equation को solve करने की कोशिस करेंगे तो यहाँ पर simply आएगा 50 equal to 4x minus 20 निकल कर आएगा जब 20 को left side लाएगे तो आपका जो होगा 4x equal to 70 होगा और x equal to 35 by 2 हो जाएगा यहाँ जो दिया गया rectangle का length होगा वो 35 by 2 हो जाएगा वहीं आपका width अगर पूछा गया था तो width यहाँ पर simply x के मुकाबले जो length के मुकाबले 10 cm कम था तो यहाँ पर 35 by 2 minus 10 कर देंगे तो यहाँ पर जो निकल कर आएगा 15 by 2 cm इसका चोराई हो यानि width निकल कर आएगा यहाँ पर length था 35 by 2 और width था जो वह 15 by 2 था दोनों cm में थे यहाँ पर option की तरफ चले तो सारे जो option दिये गये हैं वो square के basis पर दिये गये तो यहाँ पर इस परकार भी यहाँ पर सारे option गलत दिये गये हैं और किसी भी option में हाँ पर 15 by 2 में दिये नहीं कर रहा है तो यहाँ पर सारे option गलत हो जाएंगे ध्यान रखे इस प्रसने के लिए length हो जाएगा 35 by 2, width हो जाएगा 15 by 2 cm इस प्रसने हाँ पर है solve the simultaneous equation 13x-6y equal to 30 and 7x plus 4y equal to 18 यहाँ पर एक equation दिया गया है दो equation इसमें से हमें x और y का value find out करना है ध्यान रखे पहले equation में है 13x-6y equal to 20 दिया गया है जबकि second equation में जो दिया गया है वह 7x plus 4y equal to 18 दिया गया है अब यहाँ पर x और y के निकालने के लिए यहाँ पर simply किसी एक quantity चाहे और x को दूसरी equation से same करना पड़ेगा या तो y को करना पड़ेगा तो यहाँ पर आप ध्यान रखे कि यहाँ पर plus और minus यहाँ पर अलगलग symbol यहाँ पर y के case में दिया गया है तो यहाँ पर जो निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा 52 x minus 24 y equal to 80 निकल कर आएगा जब आप second वाल एक्वेशन उच्छे से multiply करके यहाँ पर लाएंगे तो आपका simply निकल कर आएगा 42 x और यहाँ पर symbol simply 24 y हो जाएगा equal to यहाँ पर जो निकल कर आएगा वो 108 निकल कर आएगा आप यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि दोनों equation में यहाँ पर y का value सेम है हम simply हम दोनों equation को जोडने की कोशिस करेंगे तो दोनों equation को जोडने की कोशिस करेंगे तो यहाँ पर simply plus और minus की case में यहाँ पर 24 y और plus में जो 24 y हो कट जाएगा यहाँ पर जो simply x का दोनों value हमारा जूर जाएगा और जो right hand का जो numerical value है वो हमारा add होकर आ जाएगा x के value जो यहाँ पर आएगा निकल कर वो simply आएगा 94x equal to यहाँ पर जो होगा 188 निकल कर आएगा तो यहाँ पर simply 94x equal to 188 यहाँ पर 2 times में यहाँ पर कट जाएगा तो x का value जो निकल कर आएगा अब यहाँ पर आप देख लिए कि यहाँ पर x का value आपका 2 निकल कर आएगा है तो simply किसी एक equation में यहाँ पर x का value पूट कर दे जब आप x का value किसी एक equation में यहाँ पर पूट करेंगे तो यहाँ पर आपका value जो निकल कर आएगा वह minus 1 निकल कर आएगा यहाँ पर इस परकार के गर बात करें option का की x का value 2 और y का value minus 1 वह इस परकार का option option नमबर ये में दिया गया है ते हाँ पर option नमबर जो वो option number A का सही उत्तर हो जाएगा, x का value 2 था, simply हाँ पर आप x का value put करेंगे, यहाँ पर 13 multiply by 2 minus 6y equal to 20 है, यहाँ पर 6y का value राइट में जाएगा, पुलिटिम में आ जाएगा और यहाँ पर 6 हो जाएगा, यहाँ पर आपका value, y का value 1 आएगा, यहाँ पर आपका value 2 है, y का value 1 है, जो की option number A में दिया गया है, यहाँ पर option number A करेक्ट उत्तर हो जाएगा, नेश प्रस में हाँ पर है the list common multiple LCM of 2 के power square multiply by 4 के power 2, and 2 के power Q multiply by 4 के power Q, तो इस दोनों के case में हाँ आप लिस्ट common multiple निकालना है, याने LCM निकालना है दोनों का, आप जानते हैं कि जब भी आपसे list common multiple यहाँ पर पूछा जाता है, तो ऐसा numbers होता है, जब दोनों numbers जो दिये गए हैं, इससे ऐसा individual number निकालना है, यह सबसे छोटा भी हो और दोनों से individual भी हो, तो यहाँ पर बात करें कि 2 का power 2 multiply by 4 का power 2 है, यहाँ पर simply जब आप इसका total value निकालेंगे तो 64 होगा, और यहाँ पर 2 के power Q है, multiply by 4 के power Q है, यहाँ पर इसका value जो होगा 512 हो आप अब दोनों case में जब आप maximum यहाँ पर least common multiple निकालना ही कोशिज करेंगे, तो आपका cable और 512 आ जो की सबसे छोटा number है, और दोनों से divisible भी है, इस प्रकार के जो numbers होते हैं, और least common multiple याण LCM कहलाते हैं, तो यहाँ पर बात करें, option number का, तो option number यहाँ पर डीज का सही उत्तर हो जाएगा, 512, यहाँ पर है, what is the meaning of www, www का मतलब यहाँ पर होता है, जब भी आप कोई website बगरा जो सर्च करते हैं, तो यहाँ पर इस परकार का होता है, है HTTPS, और यहाँ पर two ratio लगा होता है, इसके बाद दो हमारा cross column लगे होते हैं, और यहाँ पर www लिखा होता है, तो यहाँ पर simply जो किसी website से पहले जो HTTP जो होता है, वो इसका full form होता है, hyper text, transfer, protocol, secure network होता है, जब भी कोई website से पहले www यहाँ पर लगाया जाता है, तो इस परकार यहाँ पर जो सही उत्तर होगा, वो option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा, world by wide wave, निश्ट प्रस में हाँ पर है, in beach form data is saved in a computer, competence के अंतर का जो data save किया जाता है, किस रूप में save किया जाता है, तो यह simply binary form में save किया जाता है, जब भी कोई हम commands बगारा देते हैं, या information देते हैं, तो उसको जो procedure के, जो procedure जो होते हैं हमारा computer के अंतर, वो simply दिये गए commands या information को binary data परिवर्तित करता है, ताकि इसको execute आगे की तरफ किया जा सके, तेहां पर जो सही उत्तर होगा, वो option number, भी इसका सही उत्तर हो जाएगा, वाइंड़ी निश्ट जो प्रस्ट पूछे गये हैं, वाटी दा validity of brake power certificate of closed circuit rack, बी यल सी, वैगन्स, जो बी यानि बोगी, लो प्लेटफर्म, कंटेनर वैगन्स जो होते हैं, इनका closed circuit rack के case में, इनका ब्रेक BPC का वैडिटी कितना होता है, वो यहां पर पूछे गये हैं, यहां पर बात किरें, सबसे पहले हम देखे, closed circuit rack जो होता है, वो फेट इस्टॉक के अंतर जो अलग अलग प्रकार के जो एक्जामिशन होते हैं, चाहिए वो end-to-end हो, premium हो या closed circuit rack हो, बर्तमान में special premium को भी introduce किया गया है, तो closed circuit rack के case में coordinating points पर 100% break power होता है, जबकि in route के case में 90% break power होना अनिवार्ज है, इसके अलावा जब भी इस प्रकार की BPC दिया जाता है, तो yellow color paper का age किया जाना चाहिए, साथी साथ इस प्रकार के जो closed circuit rack जो होते हैं, इनके लिए examinations के लिए 100 man hour per rack की requirement होता है, साथी साथ इस प्रकार के अगर बात के लिए BPC जो CC rack के द्वारा जारी किये जाते हैं, नॉर्मली basis पर 30 plus 5 days या 35 plus 5 days होता है, जबकि किलोमेटर basis पर या 6000 किलोमेटर से लेकर 10,000 किलोमेटर तक या रेक टूडेक वहरी करते हैं, जो box जो बाक्से नेचल बैगन जो run किये जाते हैं, उन नॉर्मली 35 plus 5 या 10,000 किलोमेटर के भी आपर run किये जाते हैं, इसके लाबा अभी काफी साथ जो trial basis पर इसका किलो बात करें, तो अभी जो नए लेटर जारी किया गया था, 28 मार्च 2024 को railway board द्वारा, इसके बिहाब पर बात करें, तो 30 सितंबर, trial basis जो है, trial basis पर 30 सितंबर 2024 तक, जो BPC जारी किये जाएंगे, किलो मेंटर के लिए जारी किया जाएंगे, यहाँ पर ध्यान रखें, यह केबल 30 सितंबर 2024 तक, trial basis के अधार पर railway board द्वारा यह जारी किया गया है, तो current में यही इसको procedure फॉलो किया जाता है, जब भी BPC, BLC बैगन का किलो सितंबर 2024 तक, तो यहाँ पर बात करें, ओफसन न सिसका सही उत्तर हो जाएगा, 9000 किलोमेटर और 30 days, whichever is earlier, निश्ट प्रस निहाँ अब बात करें, पूछे गए है, color of break power certificate of year break goods train in to end, in to end जो trains है, इनके case में जो break power certificate का color code होना चाहिए, और कौन सा होना चाहिए, तो good train के case में जो IRCA, edge पर IRCA, part third, जो कि mainly freight stock से related है, इसमें जो in to end की बात किया गया है, in to end rate के case में, जो BPC का color code होना चाहिए, वो white color होना चाहिए, जब कि premium के case में अगर बात करें, तो green colors में जारी किये जाते हैं, वहीं अगर बात करें, cc rack का, cc rack की case में या, illo form में जारी किये जाते हैं, इस परकार आप तीनों परकार के BPC का color code यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं, इस परकार की अगर बात करें, तो कहीं भी ऑफिसन नमबर में, white color in to end rate के लिए mention नहीं किया गया है, तो यहाँ पर सारे option गलत हो जाएगा, ध्यान रखे, in to end rate के case में white color, premium के लिए green और cc rack के लिए yellow colors का use किया जाता है, edge पर IRC यह पार्ठर, नेश प्रस नहाँ पर है, permissible leakage rate of year pressure in good trends, edge पर G97, जो G97 RDSO technical template जो जारी किये गये हैं, freight stock के year break, year break systems related है या, इसके अंतरे जो leakage rate mention किया गया है, वो 0.25 kg per cm2 per minute तक, यहाँ पर leakage rate allow permit किये जा सके है, तो यहाँ पर बात किरें, option number का, तो option number जो होगा, वो option number यहाँ पर, यह इसका सही उत्तर हो जाएगा, नेश्ट प्रस यहाँ पर है, maximum wheel diameter of BLC wagon, BLC wagon का यहाँ पर, maximum wheel diameter पूछा गया है, जिसका अगर बात करें, तो एक units में 5 cars लगे होते हैं, दोनों int पर A cars होते हैं, और बीच के 3 percent जो होते हैं, इनको connect करने के लिए slackless draw bar का उप्योग किया जाता है, जिसका अगर बात करें, rail level से height का, तो 1845 mm होते हैं, जबकि जो CBC जो लगे होते हुए, वो एक car के last input पर लगा होता है, जिसका height rail level से 1105 mm होते हैं, इसमें जो चक्की यूज के जाते हैं, इनका डाया नए condition में 840 mm, जब radius हो करिया 780 mm आ जाते हैं, ध्यान रखें यह विल डाया है, तो इसको हम service से condemn कर देते हैं, इसके अलाबा इसमें प्रते कार के उपर, आठ की संख्या में ATL प्रियूग किये जाते हैं, कंटेनर को लॉक करने के लिए, जिसका फूल प्रम होता है, अटमाटिक ट्विस्ट लॉक, जिसको लॉक करने के लिए 600 kg का weight का forces का requirement होते हैं, अनलोक करने के लिए 1000 kg का, और ATL के नए कंडिशन में होता है, वो 840 mm होता है, यहाँ पर option number भी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, निश्ट प्रस यहाँ पर है, what is the maximum brick cylinder pressure in empty condition for BLC wagon, BLC wagons में, empty एवं, loaded को sense करने के लिए, परते एक बोगी में, 01 LSD, load sensing device परते बोगी में यहाँ पर लगे होते हैं, जिनका काम होता है कि जो भी बेट यहाँ पर wagon की container में, वो बलब्द है, उसके sense करके यहाँ पर pressure जो brick cylinder भेज़ जाते हैं, वो उसी परकार भेज़े जाते हैं, empty condition में यह pressure 2.2, loaded condition में यह pressure 3.8 kg पर cm2 का होता है, तो यहाँ पर प्रस में जो पूछा गया था, दो की संक्या में परते कार में उपलब्द होते हैं, next जो प्रस न पूछे गया है, the k-type composite break block should be changed if worn out beyond, जो k-type composite break block को कब change किया जाना चाहिए, जब उसका एक limit जो होता है, उससे beyond हो जाए, कम हो जाए, तो अगर बात करें, तो k-type break block जो होता है, वह bmbs, wagon और bmbc, coaches के अंतरकत परियोग किया जाते हैं, जबकि l-type की अगर बात करें, तो l-type का परियोग under frame mounted, जो good strain है, उनमें l-type break block का परियोग किया जाता है, के-type की अगर बात करें, तो k-type का जो condom limits जो रखा गया है, वह 12 mm पर इसको condom कर दिया जाता है, जबकि l-type के लिए 10 mm रखा गया है, तो यहाँ पर बात करें, अगर जो प्रस में पूछा गया था, k-type की condom limits का, तो यहाँ पर जो सही होगा, ओफसर नमबर b, 12 mm यानि 12 mm इसका सही उत्तर हो जाएगा, ओफसर नमबर b, नेश प्रस यहाँ पर है, दा फंक्शन ओफ नौन निटन बाल्ब यूजट इन येर ब्रेक सिस्टम, येर ब्रेक सिस्टम के नतर जो नौन निटन बाल्ब लगा होता है, इसका फंक्शन क्या है, कार्ज क्या है, तो चुकि आप जानते हैं कि एक BP pipe का, यहाँ पर होता है, पुरे ब्रेक सिस्टम के नतर और ये होता है BP pipe, यहाँ पर डट कलेक्टर लगा होता है, ब्रांच pipe निकलने के लिए, उसके बीच में एक आइसलोटिंग कॉक लगा होता है, आइसलोटिंग कॉक से आगे बढ़ने पर आपका एक एनर भी लगा होता है, नौन इंटन बाल् यही इनर भी नौन इंटन बाल्व का फंक्शन होता है, यह केबल और केबल वन बे डायक्शन पर यहाँ फॉलो करता है, यहाँ पर बात करें ऑफ्शन नंबर का, यहाँ पर तो प्रिवेंट दा फॉलोओ और फ्रॉलोओ और फ्रॉलोओ याद टू फिडवाइब, सिंगल कार्ट टेस्ट टेस्ट टेक, सिंगल कार्ट टेस्ट ट्रीक के ब्याप पर यहाँ पर सेंसितिविट्यटी टेस्ट गेलैद किए लगाईपवे कितना होता है, तो सेंसिविट्य टेस्ट के अंटर हो simply 0.6 cg पर स 움직या d dafür के प्रेसर, 6 सेकेंड तक ड्रॉप किया जात पर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा कर नेश प्रस्थ नहां पर है वेर इस एक रील इस्प्रिंग करखाना लोकुटिर रेल इस्प्रिंग करखाना जो है वह मिली सिफावली ग्वालियर के अंतरगत सिचुेटर है यहां पर बात करें ओफसर नंबर का तो ओफसर नंबर यहां पर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके अलाबा जो RCF है रेल कोच फेक्टरी या कपूर्थला पंजाब के अंतरगत है यहां राय वरेली उत्तरप्रदेश के अंतरगत है वहीं ICF की अगर बात करें इंटीगल कोच फेक्टरी जिसके द्वारा पहली बार बंदे अभाद को यहां पर मैनुफ्रक्टर्स किये गए थे जिसका अगर बात करें तो यहां पिरामबूर चन्नाई के अंतरगत है साथितर अगर बात करें RWF Rail Will Plants जो है Rail Will Factory यह में ली यालंका बैंगलोर के अंतरगत है यालंका बैंगलोर के अंतरगत वहीं RWP की अगर बात करें Rail Will Plants का यह बेला बिहार के अंतरगत लोकेटेड है नेश प्रस्ट यहां पर बात करें अगर तो नेश जो प्रस्न पूछे गये हैं वो पूचे गये हैं What is the Transportation Code of Inspection Carriage Administrative जो परसासनिक Inspection Carriage के लिए जो टान्सپोर्टेशन कोड रखा गया है वो मिल्ली RA रखा गया है यहाँ पर बात करें ओफसर नमबर का तो यहाँ पर ओफसर नमबर D इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके अलाब अगर बात करें तो BPH जो है यह मिल्ली High Cap City पार्सल वान के लिए लिया जाता है इसके अलाब आपसे WCB काफी पूछा जा चुका है एक जाम के अंतगा जिसका टास्पोर्टेशन जो कोड होता है वो पैंट्री कार के लिए यूज में लिया जाता है पैंट्री कार के लिए नेश्ब्रस यहाँ पर है How many emergency window provided in AC, ICF or RCF coaches AC, ICF और RCF coaches में number of emergency window जो होता है वो चार के numbers में होते है यहाँ पर बात करें option number का option number यहाँ पर C correct उत्तर हो जाएगा नेश्ब्रस यहाँ पर है cut up angle cock can be fitted to जो cut up angle cock जो लगे होते हैं जो coach या wagons होते हैं दोनों इंट पर एक BP के लिए और एक FP के लिए लगा होते हैं टोटल चार लगे होते numbers में और यहाँ बीपी यहाँ फी दोनों के लिए होते हैं तो यहाँ पर option number C correct उत्तर हो जाएगा नेश्ब्रस यहाँ पर है what is the pressure of contour जरवायर in coaching trains coaching train के अंतर के जो contour जरवायर का pressure होता है वो कितना होता है जो बीपी पाइप जो होता है में लिए बीपी पाइप से यहाँ पर dot collector लगे होते हैं dot collector से यहाँ पर isolating cock लगा होते हैं आगे बढ़ने पर यहाँ पर DB लगा होता है और DB के साथ ही CR attached होते हैं contour reservoir तो contour reservoir का में अगर बात करे अगर तो इसमें जो pressure जाता है वो 5 kg पर cm2 का pressure जाता है जबकि एगर बात करें इसके capacity का तो capacity 6 reader का होता है और यह charge BP pipe के माधियम से होते हैं BP pipe से सबसे पहले pressure DB में जाता है और DB के माधियम से यह control reservoir को यह charge किया जाता है यहाँ पर pressure पूछा गया था तो यहाँ पर simply 5 kg per cm2 option number की अगर बात करें तो option number 20 का सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्न यहाँ पर बात करें तो reduction in BP pressure full service application जब भी local parts के द्वारा pressure drop किया जाता है तो इसमें अलग-अलग stage में यहाँ पर pressure को drop किया जाते है यह कर बात करें service application तो service application में simply जो pressure drop किया जाता है 0.8 से लेकर 1 kg तक का pressure drop किया जाता है ध्यान रख कि अब बिरेक 5 pressure drop किया जाते है वहाँ यह गर बात करें full service application का तो full service application case में 1 से लेकर 1.5 kg pressure तक drop किया जाता है तो यहाँ पर बात करें जो प्रस्ट ने पूछा गया था full service application के लिए तो full service application के लिए 1 से लेकर 1.5 kg तक का pressure यहाँ पर drop किया जाते है नेश्ट प्रस्ट यहाँ पर है during break release year from break cylinder goes to जब भी break cylinder को जब भी break को release किया जाता है जो QRB के माध्यम से तो उस दोगा जो भी break cylinder से pressure जाता है वो atmosphere में जाता है यहाँ पर option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ट पूछे गया है at what schedules testing of pressure gauge and replacement of defective gauge in SLR SLR में जो pressure gauge का testing हो या उसके defective gauge को replacement हो यह मिलनी IOH के तोरान किया जाता है intermediate overhauling के तोरान तो यहाँ आपर बात करें option number का तो option number यहाँ पर यह इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट जो प्रस्ट पूछे गया है when DB is working condition the position of DB handle is DB का जो handle होता है दो conditions में हाँ आपर function करते है जब वो vertical होगा तया मिलनी working condition को indicate करेगा जब DB का handle horizontally अगर होगा इस परकार के जो condition होते हैं वो isolate condition को indicate करते हैं यहाँ पर बात करें option number का तो जो option number यहाँ पर working condition के लिए दिया गया है वो vertical condition option number C यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा नेश प्रस यहाँ पर है debt collector should be cleaned within जो debt collectors होते हैं वो मिली जब भी BP या FV इसके branch pipe के लिए जो pressure निकलता है वही branch pipe के पास यह debt collector लगा होता है जिसका काम होता है कि जो भी pressure आता है उसको proper clean करके आगे branch pipe में भेजा जाए तो यह मिली अगर बात करें तो इसका जो cleaning करने जो overhauling किये जाते हैं इनका debt collector का cleaning का process जो होता है वो मिली coaching के case में या IOH के दोरान और अगर बात करें वेगन केस में वेगन केस में या ROH के दोरान किया जाता है तो यहां पर बात करें ओफसेन नमबर का तो ओफसेन नमबर यहां पर यह इसका सही उत्तर हो जाएगा at the time of IOH निश्ट प्रस नहां पर है in year break system breaks should apply when the rate of drop of year pressure in BPEs year break system के अंतर break apply हो जाना चाहिए जब कितने rate से pressure को drop किया जाना चाहिए break pipe से pressure drop किया जाता है तो इस परकार के जो प्रस्म पूछे जाते है कि break apply होना चाहिए कितने rate से pressure BP का drop किया जाता है यह मिली sensitivity test को यहां represent करता है और इस दोरान जो pressure होता है 0.6 kg pressure 6 second तक drop किया जाता है इस दोरान DB sense करता है break गारी में apply होते हैं यहां पर option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा next press में जश्ट पुछा गया break apply नहीं होने चाहिए जब BP pipe से कितने तक का pressure यहां पर drop किया जाता है तो इसको जो process बोलते है वो in sensitivity test बोलते है इसमें जो pressure simply जो होता है break pipe का वो 0.3 kg पर cm2 के pressure 60 second तक drop किया जाता है इसमें जो होता है DB sense नहीं करता है और break भी नहीं लगते हैं तो इस परकार का process जो होता है insensitivity test होता है यहां पर option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा next ब्रस्न यहां पर है water tank capacity of ICF coach ICF coach में परतेग water tank का capacity 4 liter का होता है चार टैंक लगे होते हैं total capacity जो होगा 800 liter का होगा यहां पर option number जो होगा 1800 liters वो हो जाएगा option number B में दिया गया 1800 liters यहां पर option number 20 इसका सही उत्तर हो जाएगा next ब्रस्न यहां पर है under slang tank capacity of roof mountain AC coach fitted with WRA system जो WRA water rising apparatus system के साथ जो roof mountain AC coach जो fit होते हैं इनका under slang tank का जो capacity होता है वो 1600 liters का होता है यहां पर option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा next ब्रस्न यहां पर है the color of brake pipe in coaching trains coaching trains में जो brake pipe of color होता है वो मिली green color का होता है और इसमें pressure होते है वो 5 kg फर्स एंटिमेटर स्क्वार का होता है यहां पर बात करें option number का यहां पर option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा next ब्रस्न पूछा गया है feet pipe के लिए feet pipe का जो color होता है वो white color होता है color coat इसके लिए और इसमें pressure 6 kg पर्स एंटिमेटर स्क्वार का होता है यहां पर option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा नेज जो प्रस्न पूछे गया है किसी करमचारी के खिलाप अनुसासन और अपील नियम के अंतरगत अनुसासात्मत मामले शुरू किये गये हो और मामला समाप्थ होने से पहले रेल्वे करमचारी के मिर्दी हो जाता है उस case में क्या होगा तो अगर बात करें हाँ पर इंगलीस firm नहीं दिया गया तो यहां पर इस प्रसन का जो अगर इंगलीस भरजन की गर बात करें यहां पर पूछा गया है इस और डिसिप्लिनरी केस है बिन इनिसियेटे अगैस्ट अन एंप्लॉई अंडर दिसिप्लीन एंड अपील रूल्स 1968 और रेल्वे एंप्लॉई डाइ बिफोर तक केस कंक्लूडेर अनि कंक्लूड होने से पहले रेल्वे एंप्लॉई डाइज हो गया है मर चुकी है तो वाट विल्वे हैपेंड टू डाइट केस जब भी कोई करमचारी है खिलाब कोई डिसिप्लीन एंड अपील रूल्स 1996 के अनुसार अगर कोई करवाई स्टार किया जाता है ध्यान रखे करवाई कंप्लेट होने से पहले समाप्त होने से पहले करमचारी की मिर्थी हो जाता है तो उस केस में जो केस जो इनिसियेट किये गए थे वो से क्लोज कर दिया जाता है तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो आफ्सान नमबर दी इमेडेटली कलोज नहां पर हो जाएगा ने जो प्रसंद पूछे गए है दिम्ड निलंबन का आदेश जारी करने के लिए किस मानक पपतर का उप्योग करना आफ्सेक है यहां पर बिकल्ब दिया गया अलागला बिकल्ब तो यहां पर बात करें अगर कि अगर कोई करमचारी को निलंबन आदेश जारी करने के लिए कोई पाना पपत जारी किया जाता है तो इस प्रसंद के लिए यहां पर बात करें इंगलीस भरजन का तो इसमें ध्यान रखे कि उसे 48 आबट से जादा पुलीस कश्टडी का यहां पर होनी चाहिए 48 आबट से जादा उसका टाइम परिये एकसिट करता है तो जब से उसको हिरासत में लिया गया उस भिहाब पर उसको डिम सस्पेंसन यहां पर समझा जाएगा इसके लिए जो यहां पर मानक पपत याने इस्टेंडर फ़र्म जारी किया जाता है वह इस्टेंडर फ़र्म 2 का परियोग किया जाता है यहां पर जो सही उत्तर होगा ओप्सन नंबर सी यहां पर करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसके अलाब अगर नॉर्माली सस्पेंसन करना होता है तो इसके लिए standard form 1 का प्रयोग किया जाता है standard form 3 में कोई करमचारी अगर निलम्बित है तो उस दोना उसको निर्वावत के लिए कुछ बत्ते ऐलाउंसे दिये जाते हैं या ऐलाउंसे करमचारी के signature के विहाब पर जारी किये जाते हैं इनमें या मेंसर करना पड़ता है कि करमचारी किसी परकार का अन एलाउंसे बगर उस समय नहीं मिल रहे हैं उस भिहाब पर suspended करमचारी को या एलाउंसे या निर्वावत्ता हुआ standard form 3 के अमाध्यम से जारी किये जाते हैं standard form का परयोग करमचारी का निलंबन से बहाली यानि रिवोकेशन फ्रम सस्पेंशन के लिए यूज किया जाता है standard form 5 का परयोग जो होता है major penalty बरी साष्टी के लिए किया जाता है इसके लिए अगर बात करें इसके लाबा तो standard form 6 का परयोग जब भी कोई document इंस्पेक्ट करना हो और कोई इसमें refusing करते हैं तो इस बिहाब पर उसको यहाँ पर standard form 6 जारी किया जा सकता है वह इस standard form 7 का परयोग appointment of inquiry officers के लिए किया जाता है जबकि 8 की गर बात करें तो appointment of presenting officers जबकि standard form 11 की गर बात करें तो इसमें minor penalty छोटी सास्ती के लिए standard form 11 का इस्सू किया जाता है नेश्ट प्रस्न कि यहाँ पर बात करें तो भारती रेल यान्तिक इंजिनियर सेबा का परसीशन कहा होता है जो यान्तिक इंजिनियर जो होते हैं मेकनिकल इंजिनियर इनका जो डियाटली बेसिस पर जो इंडियान इंजिनिरिंग सर्विस जिसको अभी मोडिफाई करके अलग यहाँ बना दिया गया है उनके पिहाँ पर जब इसको अपॉइंट गिये जाते हैं चाहे हो ग्रूप A हो चाहे डिपार्टमेंटल बेसिस पर ग्रूप B के अंतरगत जो आते हैं मेकनिकल इंजिनियर उनको एक टेनिंग की रिक्वार्मेंट होता है जिनको घरबात के फांडेशन कोर्स की घरबात के तो यहाँ फांडेशन कोर्स नायर के माध्यम से निसनल अकेडमी ऑफ इंडिया रेलबे के माध्यम से जारी किये जाते हैं जो की ब्रोद्रा गुजरा दोस्ट के बाद इन्हें IRI MEE यानि इंडिया रेलबे इंस्टिूट और मेकनिकल इंजिनियर्स यहां पर इंस्टिूट में भेज जाते हैं जिसका अगर बात करें लोकेशन का तो यहां मेली जमालपुर के अंतरगात हैं यहीं पर मेकनिकल इंजिनियर्स का ट्रेनिंग किये दे जाते हैं अगर बात करें ओफसेन नंबर का तो और इसका इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके लाभा अगर बात करें एक हैं RIE, इन्डिय एल्बिय इंस्टिूट्ट आफ लिक्टिकल इंजिनियरिंग या मिलाली नाज्दिक माहर्ष्टा के अंतर रहते हैंmamal लिन नासिक महरास्ट्रा केह नंतर रहते हैं और एक अर्वन इसके लावा की प्रस्नल्एल हो इस्टोर्ष हो इन सरे को जो फांडिशन कोर्स दिये जाते हो मेलने नायर के माध्यम से जारी किये जाते हैं नेश प्रस नहाँ पर है maximum days of live on average that can be accumulated जो एलेपी जो है कितने उनको एकमेट जामा कर सकते हैं संचे कर सकते हैं तो maximum पूरे सर्विस में हुआ केबल केबल 300 एकमेट कर सकते हैं संचे कर सकते हैं वहीं अगर आप से पूछा जाता है एलेचेपी तो एलेचेपी में यहाँ लिमिट अलिमिटर रखा गया है यहाँ पर option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्प्रस नहाँ पर है लेचबी कोच और प्रवाड़ेर विट बिज टाइप अब बेरिंग लेचबी कोच जिसमें फियर्ट बोगी का परियोग किया जाता है इसमें मेली CTRV यानि कार्टिज टेपर रोलर बीरिंग का परियोग किया जाते हैं इसके लाबा जो CTRV परियोग वैगन के अंतरगत जो कैसना बोगी है उसमें किया जाता है बंदेभात के अंतरगत भी CTRV का ही परियोग किया जाते हैं यहाँ पर बात करें अगर ऑफ्सन नंबर का तो ऑफ्सन नंबर यहाँ पर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके लाबा इस्परिकल टाइप का परियोग जो होता है double low self-line इस्परिकल रोलर बियरिंग का परियोग ICF कोच में किया जाता है ICF बोगी के अंतरगत इसके लाबा UIC जो ट्रोली है चाएग जो BBGRC ट्रोली जो है इन में cylindrical रोलर बियरिंग का परियोग किया जाता है नेश्ट प्रस यहाँ पर है total number of birth of second class sleeper 3 tiers यहाँ पर चुकि यह mention नहीं किया गया है कि LHB कोच के लिए है यह ICF कोच के लिए यहाँ पर 3 tiers का यहाँ पर number of birth पुछा गया है total numbers तो अगर बात करें हम LHB यहाँ पर ICF है यहाँ पर हम 2 tiers की बात कर रहे है यहाँ पर 3 tiers की बात कर रहे है LHB के गर बात करें तो 2 tiers में number of birth की गर बात करें तो 54 होता है और 3 tiers में यह बढ़कर 72 हो जाता है वहीं ICF की गर बात करें तो ICF में 2 tier के अंतगत 46 और 3 tier के अंतगत 64 number of total birth होते हैं तो इस परकार आप यहाँ पर देख सकते हैं चुकि प्रस में केबल 3 tier के लिए पूछा गया था तो 3 tier के case में यहाँ पर यह mention नहीं है LHB या ICF तो यहाँ पर 72 एबं 64 भी दोनों सही हो सकता है तो यहाँ पर option दोनों दिया गया है तो यहाँ पर आपका option A एबं option C दोनों सही हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पर किसी परकार का type mention नहीं किया गया है LHB और ICF का निश्ट प्रस यहाँ पर है the average coefficient of friction of complete break blocks जो break blocks परियोग किये जाते हैं इनमें कुछ average coefficient होता है frictions का जिसके आप पर यह breaking करते हैं तो मिलनी एगर बात करें तो K types जिसका प्रयोग BMBC wagons में और BMBC coaches में किये जाते हैं इनका friction coefficient जो होता है 0.25 होता है वहाँ L type break block जो होते हैं अंडर frame mountain good strain में किये जाते हैं इसका friction coefficient 0.17 होता है यहाँ पर प्रस्ण में अगर देखें तो केबल 0.25 में इसन किया गया है जो कि K types के लिए होते हैं यहाँ पर option number B करेक्ट उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ण यहाँ पर है what is the function of SAB ACB का full pump होता है slack list barrel या mainly automatic roof से break block यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ की तरफ चले अगर तो option number इस परकार का जो SAB का function पूछा गया था option number C में दिया गया है to maintain the slack between break blocks and wheel trades नेश्ट प्रस्ण यहाँ पर है the full pump of P.E.A.S.D. P.E.A.S.D. यानि passenger emergency alarm signal device इसका full pump होता है यहाँ पर बात करे option number का तो option number यहाँ पर B करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसको अधार नेम में पाइलेट बाल्ब की नाम से भी जाना जाता है नेश्ट प्रस्ण यहाँ पर है full pump of P.E.A.V. P.E.A.V. का full pump होता है passenger emergency alarm बाल्ब और अगर बात करे passenger emergency alarm बाल्ब का तेहाँ पर option number जो होगा वो option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा इसका अगर बात करें चोक डाया का जिससे यहाँ पर pressure drop की जाते हैं जब हम चैन्पुलिन करते हैं तो इसमें अगर बात करें तो LHV में जो चोक डाया रखा गया है passenger emergency alarm बाल्ब का ओर 19 mm का रखा गया है वहीं ICF coaches की गर बात करें तो इसमें 8 mm का चोक डाया रखा गया है niche trust यहाँ पर है beach of the flowing lies between 0 and minus 1 0 and minus 1 के beach जो 4 option दिये कौन सा यहाँ पर आएंगे 0 यहाँ पर automatic रूप से नहीं होगा क्योंकि दोनों के beach 0 नहीं आएगा minus 3 minus 1 से यहाँ पर और नीची आ गया है इसको भी नहीं लिया जाएगा क्योंकि यह दोनों के बीच में नहीं आते है इसके अलब अगर बात करें तो minus 2 by 3 दिया गया है जिसका value अगर बात करें तो minus 0.66 आएगा अगर minus 4 by 3 की अगर बात करें तो इसका value जो निकल कर आएगा वह minus 1.33 निकल कर आएगा यहां पर 4 option भी गलत हो जाएगा केबल और केबल यहां पर minus 2 by 3 option यहां पर correct होगा जो की 0 और minus 1 के बीच light करते हैं यहां पर option number C correct उत्तर होगा next question यहां पर बात करें तो what do we call a platform which is surrounded by rail lines all other from all four sides is called यानि जो platforms surrounded हो by rail lines से चारो तरफ से four sides यहां पर हो जाएगा यहां पर हिंदी form ने चारो तरफ दिया गया अंग्रेजी form में यहां पर four sides होना चाहिए तो उस भी यहां पर जो इस प्रकार के platform जो होंगे जो चारो साइट से rail lines से घुरे हुए हो इसको island platform के तोर पर लिया जाता है बोला जाता है यहां पर option number B इसका यहां पर सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहापर है railway staff college is situated जो railway staff college है यह अभी इसका नाम नया नाम नायार कर दिया गया है national academy of indian railway यह पुराना नाम था previous old name आप इसको बोल सकते हैं जहां इसका अगर बात करें हिट quarter का तो इसका head quarter में ली ब्रोदरा बदोदरा गुजरात के अंत्रकत हैं जहां पर centralized training institute है जहां पर group A अभां B officers जो railway का है उनका यहां पर training conduct करवाया जाते हैं यहां पर जो सही उत्तर होगा वह option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहापर बात करें beyond which temperature is the excel box consider hot box coaching यानि किस ताप मांग के एवब होने पर excel box को hot excel box के तौर पर consider किया जाएगा ध्यान रखें यहां पर coaching के लिए बूला गया है यहां पर coaching के लिए पूछा गया था तो 80 degree centigrade यहां पर option number C करेंट उत्तर हो जाएगा इसके अलावा अगर बात करें तो यह normally maximum temperature होता है एक्सल का जिसके एवब होने पर उस condition इसको service से बिड्रो किया जाता है इसके अलावा भी कोई दो excel जो होते हैं उनके difference basis पर भी यहां पर यह action लिया जाता है कि कोच को service से बिड्रो करना है या permit करना है इसमें देखा जाता है कि अगर दो excel के बीच अगर temperature का limit अगर 10 degrees Celsius तक है तो उसमें कोई भी action नहीं लिया जाता है अगर 10 degrees से लेकर 15 degrees Celsius तक किसी भी दो excel का temperature difference पाया जाता है उसमें CNW points को इंफर्म किया जाना चाहिए साथ इस अगर 16 degrees Celsius से लेकर 20 degrees Celsius के बीच पाया जाता है तो इसमें एक कंपनी यहां पर किया जाएगा किसी मेकनिकल स्टाप के द्वारा अगर more than 20 degrees Celsius अगर किसी दो excel के ऊपर पाया जाता है तो इसमें एफेक्टेट पर कोचेज हो या बैगन्स हो उसको सर्विस से बिड्रो कर दिया जाए या डिटेच कर दिया जाना चाहिए इस भिहापर भी यहाँ पर देखे जाते हैं नेश प्रस यहाँ पर है ड्रो एंड बफिंग फोर्स टांस्मिस्ट इन कोच इस थू जो कोचेज के अंतरगत जो प्रो एंड बफिंग फोर्स का जो टांस्मिस्ट होता है वह मिल्ली सिंटर पिवेट के माध्यम से होता है यहाँ प्रो आफ्सन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके अलाब अगर बात करें जो साइड बीर है यह मिल्ली बीट का टांस्मिस्ट आइसी अप कोचेज ग्लाइज को इसको भी आप द्यान रख्ये नेश्ट प्रस्ण पूछे गया है वाटीघटल मिल्मम वफर हाइट पर मिट्रमीटन औरू लोडे कोचिंग सान्डाज कोचिंग इस स्टॉक अगर लोडर कंडिशन में है ता मिल्मम वफर फाइट पर मिट्टन कितने किया जा में या दोनों के समय मन देखेंगे ग्यारा सो पाच जो होता है वह मैक्सिमम हाइट होता है minimum height होता है 1090 mm ध्यानदा के empty condition में है और 1030 mm minimum buffer height होता है यह होता है loaded condition में चुकि प्रस्ण में loaded condition mention किया गया है तो यहाँ पर 1030 mm इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ बात करें option number का तो option number यहाँ पर decorrect उत्तर हो जाएगा नेश जो प्रस्ण पूछे गया है वो official language राजवासा से पूछे गया है इनमें पहला प्रस्ण जो पूछा गया है official language से what is the official language of the union of India यानि भास संग की राजवासा क्या है तो हिंदी इन दिवनागरी script में इसको सामिल किया गया है यहाँ पर option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा यह सामिल किया गया था article 3.43 के 1 के अंतरगत और date की अगर बात करें तो 14 September 1949 को या भाती सविधान के अंतरगत सामिल किये गये थे नेश प्रस्ण यहाँ पर है बेन हिंदी दिवस डे इस इस एलिवेटर एबरी यार हिंदी दिवस जो होता है वो परते एक बार 14 September को मना जाते है यहाँ पर officer number B करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसके लाब अगर बात करें तो world world हिंदी देखिए अगर बात करें तो यह मिल ली 10 जनवरी को मना जाता है नेश प्रस्ण यहाँ पर है और नाचल प्रदिस का जो राज भासा है official language है वो अंग्रेजी को रखा गया है यहाँ पर officer number A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश प्रस्ण यहाँ पर है in beach states उर्दू has been declared as official language कौन से राज के अंतगत उर्दू को as official language के तोरपर consider किया गया है इसमें आंध प्रदिस और बिहार यहाँ पर सामिल है option number यहाँ पर A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश प्रस्ण यहाँ पर बात करें पूछे गया है beach of the flowing is not a language included in its rules आठमें अनसुची में कौन सा language को सामिल नहीं किया गया है तो पर्दमान के अंतर का टोटल बाइस भासाओं को सामिल किया गया है जिनमें अगर बात करें तो यक्मात जो foreign language है उस नेपाली को तोरपर include किये गये हैं यहाँ में बात करें option number का तो असमिया को सामिल किया गया है बंगला पंजावी तीनों को सामिल किया जब कि यहां पर जो फोट आफसाने कुमापनी उनको सामिल यहां पर नहीं किया गया थे हैं आपर आफसान नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना नव भूले साथ वीडियो को लाइक अब हम चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अगर आपके पास भी कोई ऐसा पेपर है जी इसका आप सलूसन चाहते हो डिस्क्यूशन बॉक्स में दिये गए वार्टसप नंबर पर अपना पेपर बेज सकते हैं धन्यवाद धन्यवाद